गुरु नानक पैदल गाव गाव गूमते हुए लोगों को उबदेश दे रहे थे। एक बहुती दयालू और सासी व्यक्ती, दोनों ही चीज़ें और हम उन्हें पसंद करते हैं क्योंकि वो हर समय मुस्कुराते रहने वाले उन सौम्य संतों में नहीं हैं। वो जानते हैं कि कब सक्त होना है और कब नर्म असली गुरू। तो एक दिन वो महमान थे उस इलाके के एक बहुत अमीर आदमी के घर। तो जब वो कुछ दिन वो उसी घर में रहे जाते वक्त। उन्होंने उस आदमी को एक सुई दी, सिलाई वाली सुई। सुई देते हुए उन्होंने कहा इसे तुम अपने पास रखो। जब तुम दुबारा मुझ से मिलो, मुझे ये लोटा देना, तब तक इसे अपने पास रखो। सुई, सोने के नहीं, मामुली सी सुई। उस आदमी ने उसे लेकर अपने पास रख लिया। गुरू के जाने के बाद उसने पत्नी से कहा कि गुरू ने मुझे एक सुई दी है, जो मुझे संभाल कर रखनी है और बाद में उन्हें वापस करनी है। उसकी पत्नी, जो उससे थोड़ी ज्यादा समझदार थी, अक्सर उन्हें ऐसा ही लगता है। वो बोली, तुम बड़े मूर्ख हो, तुमने गुरू से सुई क्यों ली। अगर तुम ऐसे इंसान से कुछ लेते हो, और मान लो, वो बहुत बुड़े हैं, और अगर वो मर गए, और तुम उन्हें सुई वापस नहीं कर पाए, तो क्या करोगे? तुम हमेशा के लिए कर्जदार हो जाओगे। गुरू से तुमने सुई ली ही क्यों? उनके जैसे इंसान से तुमें कुछ भी नहीं लेना चाहिए। हम कुछ दें, वो ठीक है, लेकिन उनके जैसे व्यक्ति से कभी कुछ मत लेना। अगर वो मर गए, तो तुम ये सुई स्वर्ग नहीं ले जा सकते उन्हें देने के लिए। सुई को स्वर्ग लेकर जाना और वहां देना असंभव है, तो तुम हमेशा के लिए कर्जदार हो जाओगे, और उसे एक कर्म से तुम मुक्त नहीं हो पाओगे, और तुमें हजारों जन्न लेने पड़ सकते हैं। ये कोई अच्छी बात नहीं है, फोरण जाकर किसी तरह उन्हें ढूंडो और ये सुई उन्हें लोटा दो, तो वो गुरू के पीछे निकल पड़ा, गुरू तेज चलते हैं, लेकिन धीरे धीरे, देड़ दो महीनों के बाद, वो आदमी आखिर गुरू के पास पहुंच गए तो मैं हमेशा के लिए करजदार हो जाओंगा, और मुझे पता है कि मैं इस सुई को स्वर्ग ले जाकर आपको वहाँ नहीं लोटा सकता, तो गुरू नानक बोले, तो तुम्हें पता है कि तुम ये सुई स्वर्ग नहीं ले जा सकते, तुम्हें ये पता है, है ना? वो बोला हाँ, जब तुम जानते हो कि तुम सुई भी नहीं ले जा सकते, तो तुम इत्ती सारी चीजें क्यों जमा कर रहे हो? तुम उसमें से कुछ भी नहीं ले जा पाओगे अगर तुम सोई नहीं ले जा सकते तो निश्चित रूप से कुछ भी नहीं ले जा सकते आदमी को बात समझ में आ गई वो उनके पैरों में गिर पड़ा और अपने घर लोड गया वो जो कुछ बेच सकता था उसने अपने आसपास के लोगों के लिए कल्यान कारी कामों में खुद को लगा दिया इतने वक्त तक लोग गरीबी की मार जहिल रहे थे और वो धन दौलत जमा करने में लगा था ये दुनिया बहुत छोटी है ये धर्ती एक सीमित संसाधन है अगर हर व्यक्ती लगतार जमा करने पर उतारू हो जाए तो सिर्फ जगड़ा ही हो सकता है सिर्फ दर्द ही मिल सकता है जब तक हर इंसान अपने अंदर तय नहीं कर लेता कि मुझे इतने की जरूरत है मैं इससे आगे नहीं जाऊंगा अपनी बाकी काबिलियत का इस्तिमाल मैं लोगों के कल्यान के लिए करूँगा अगर किसी इंसान में ये समझ नहीं है तो वो अपने लिए और दुनिया के लिए एक तबाही है धर्ती पर तबाही भूकम्प ज्वाला मुखी या सुनामी नहीं है असली तबाही इंसान के अज्ञानता है सिर्फ यही एक तबाही है अज्ञानता ही एक मात्र तबाही है ज्ञानोदय ही एक मात्र समाधान है वाकई कोई और समाधान नहीं है तो अगर आध्यात्मिक प्रक्रिया को जीवित होना है बात renunciation की नहीं है, बात है समझदारी से जीवन जीने की विदेशी लोगों ने गलत शब्दों का इस्तिमाल किया है भारती भाषाओं में renunciation जैसा कोई शब्द नहीं है, अगर आपको पता नहो हाँ, संस्कृत में renunciation जैसा कोई शब्द नहीं है विदेशी लोगों ने यहां आकर कहा, इस आदमी ने renunciation कर दिया है नहीं, उसने पूरे ब्रह्मान को गले लगा लिया और आपको लगता है कि उसने renunciation किया है ये आपकी समझ है, क्योंकि आप जीवन के बारे में सोची नहीं सकते, कुछ चीजों पर हग जताए बिना पृत्वी का एक हिस्सा मेरा है, इसके बिना आप जी नहीं सकते किसी ने पूरे ब्रह्मान को गले लगा लिया है, इसलिए उससे ऐसा लगा ही नहीं कि उससे कुछ इकठा करना चाहिए क्योंकि सभी सितारे उसके हैं, पूरी आकाश गंगा उसकी है उसे कुछ भी इकठा करके अपने जोले या बैंक में रखना जरूरी नहीं लगता, उसे ऐसा लगा ही नहीं